नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि बारिश में नहाने का उपाय कब करना चाहिए, किन लोगों को बारिश में ज़रूर नहाना चाहिए। लेकिन दोस्तों, इस जानकारी से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर दबाएं, जिससे मेरी आने वाली वीडियोस की जानकारी आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का विषय। बात हो रही है आज उपाय की। तो उपाय जो मैं बताने वाला हूँ वो है बारिश में किन लोगों को ज़रूर नहाना चाहिए। दोस्तों, जिन लोगों का बृहस्पति फोर्थ हाउस में होता है उन लोगों को बारिश के पानी में ज़रूर नहाना चाहिए। lal kitab के अनुसार, जो lal kitab का 1942 वर्जन है, उसमें जब बृहस्पति खाना नंबर चार में होता है तो उसकी जो चीज़ें बताई गई है वो है बारिश और सोना। सोना मतलब शुद्ध सोना बिल्कुल, जिसमें कोई खोट ना हो, और बारिश, बारिश का पानी। तो वैसे तो जब बृहस्पति फोर्थ हाउस में होता है तो वो आमतौर पर अपना अच्छा असर ही देता है, क्योंकि फोर्थ हाउस चंद्रमा का पक्का घर है और बृहस्पति फोर्थ हाउस में उच्च का होता है, तो उच्च का होने से अपने अच्छे रिजल्ट देता है। लेकिन फिर भी ग्रहों की किसी कंडीशन की वजह से अगर बृहस्पति अपने अच्छे असर नहीं दे पा रहा है तो ऐसे समय पर या तो बृहस्पति जन्म कुंडली में हो फोर्थ हाउस में, या वर्षफल में जब फोर्थ हाउस में आ जाए और बृहस्पति अपने अच्छे असर ना दे पा रहा हो, तो ऐसे जातक को उस समय पर बारिश में ज़रूर नहाना चाहिए। बारिश के पानी में नहाने से ऐसे जातक का जो बृहस्पति है वो बहुत ही अच्छे असर देने लगता है और बृहस्पति से संबंधित जो भी चीज़ें हैं उनका जातक को फ़ायदा मिलता है। क्योंकि बृहस्पति जो फोर्थ हाउस का है उसके बारे में बताया गया है कि ऐसे व्यक्ति के पास पैसा, दौलत, सारे सुख संपत्ति सब कुछ होती है। तो इसलिए जिस भी व्यक्ति का बृहस्पति खाना नंबर चार में है वो जातक बारिश के पानी में ज़रूर नहाए, इससे उसको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरी इस वीडियो से आपको एक अच्छी जानकारी मिली होगी। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।